आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Instagram Ko Facebook Se Disconnect Kaise Kare या फिर अपनी इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक आईडी अलग-अलग कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप ओपन करिए और इंस्टाग्राम ऐप ओपन करने के बाद नीचे राइट साइड में ये जो आपका प्रोफाइल फ़ोटो का गोल सा आइकन आएगा या फिर आपका प्रोफाइल फ़ोटो आएगा, इस पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब ऊपर राइट साइड में ये जो तीन लाइन आ रही हैं, इन तीन लाइन पे क्लिक करिए। तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद आएगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करिए। उसके बाद सबसे ऊपर आएगा your account में नीचे अकाउंट सेंटर, तो अकाउंट सेंटर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे ऐसा पेज आएगा अकाउंट सेंटर में और नीचे आएगा यहाँ पे अकाउंट सेटिंग्स। अकाउंट सेटिंग में फर्स्ट ऑप्शन आएगा अकाउंट्स का, तो अकाउंट्स ऑप्शन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे अब इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों को डिस्कनेक्ट करने के लिए ये जो आपके फेसबुक अकाउंट में आएगा रिमूव, रिमूव बटन पे क्लिक करिए। रिमूव बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आएगा रिमूव अकाउंट, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आएगा कंटिन्यू, तो कंटिन्यू पे क्लिक करिए। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आएगा यहाँ पे फिर से कंफर्म करने के लिए, तो नीचे रिमूव आएगा और आपके फेसबुक अकाउंट का नाम आएगा, तो इस पे क्लिक करिए। उसके बाद दो से तीन सेकंड वेट करिए और यहाँ पे देख सकते हैं आपका फेसबुक अकाउंट डिस्कनेक्ट हो गया है। तो अब ओके पे क्लिक करिए और अब आपका इंस्टाग्राम फेसबुक आईडी से डिस्कनेक्ट हो गया है। तो इस तरीके से Instagram Ko Facebook Se Disconnect करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।